आईए अब बात करती हूँ मिथुन राशी वाले जातक और जातिकाओं के लिए नया साल 2022 कैसा रहने वाला है तो मैं वीडियो शुरू करूँ इसके पहले मैं पुनह आपको याद दिला दो कि ये राशी फल आपकी चंद्र राशी और लगन राशी पर आधारित है अगर आपकी चंद्र राशी मिथुन है और लगन राशी मिथुन है तो ये वीडियो आपके लिए है अगर आपकी लगन राशी और चंद्र राशी दोनो एक ही है यानि आपके लगन में ही चंद्रमा है तो आपकी दोनो राशिया एक ही है लेकिन आपके लगन राशी कुछ और चंद्र राशी कुछ और है तो आप कृपा करके दोनों राशीयों के विडियोज को जरूर देखिएगा तब आपको एक बहुत ही अच्छा ओवर्वियू मिल पाएगा आपको नए साल में आप क्या एक्सपेक्ट करें इसकी आपको जानकारी बहुत अच्छे से मिल पाएगी तो बात मैं शुरू करती हूँ मिथुन राशी वाले जातकों के लिए तो देखिए मिथुन राशी वाले जातकों के लिए आप 13 एप्रिल को ब्रिहस्पती आपके दशम भाव में आ जाएंगे मीन राशी में और राहु मेश राशी में 11 भाव में मेश राशी जो आपका 11 भाव होता है वहाँ पे 12 एप्रिल को प्रवेश कर जाएंगे इसके अलावा एप्रिल महिने में ही 29 एप्रिल को शनी आपके कुम्भ राशी में प्रवेश करेंगे और 12 जुलाई को शनी पुनह वक्री होकर मकर राशी में आपके आठवे भाव में अश्टम भाव में प्रवेश कर जाएंगे मोटे तोर पे मैं देख रही हूँ कि माई से ऑक्टूबर के बीच में आपके जीवन में गजब की गती आने वाली है आपके कई रुके पड़े प्रोजेक्ट सब पूरे होते वे दिख रहे हैं आपके बहुत ऐसे सबने जो बिल्कूल आपको लगता था कि पता नहीं कभी अचीव कर पाऊंगा या कर पाऊंगी या नहीं वो सभी पूरे होते वे दिख रहे हैं इसके अलावा में आपको ये सलादूंगी कि इस वर्ष आप थोड़े से अपने काम के बारे में बताने की पेक्षा आप उन कारियों को करने में ज्यादा फोकस रखिएगा क्योंकि ये समय इतना फेवरेबल है कि इसको आप थोड़ा भी वेस्ट करना आप एफोर्ड नहीं कर सकते हैं तो आप इस तरह की चीजों में समय की बरबादी से आप बचिएगा और अपने लक्षियों के बारे में आप एक मनी मन चर्चा जरूर कीजेगा कि आपको क्या लाइफ में चाहिए, क्या एक्सपेक्टेशन है और इसे पाने के लिए आप कैसे प्रयास रत हो सकते हैं जैनवरी महिने में आपको प्रेम जीवन को लेकर थोड़ी सी कश्मकश की सिती रह सकती है आपको ऐसे एक बंधन जैसा महसूस हो सकता है कि आप इस रिष्टे में बंध गये हैं आप बंधन मुक्त होना चाहते हैं इस तरह कि एक अंदर से बेचैनी या चटपटाहट से आप दो चार हो सकते हैं आपको देगे एप्रिल महिने में कुम राशी में जब शुक्र और मंगल एक साथ प्रवेश कर रहे हैं एप्रिल के महिने में मैं आप एक ब्रेक अप की सिती देख रही हूँ हलाकि आपको कुछ दिनों के लिए अवसाद या डिप्रेशन का सामना करना पड़ सकता है लेकिन आप ये मत भूलिएगा कि आपके भलाई में जो था इश्वर ने प्रकृती ने वही किया और एक ऐसे टॉक्सिक रिलेशन से आप शायद निकल कर एक बहुत ही खुशनुमा और एक फ्रेश रिलेशन्शिप की ओर आप बिल्कूल आगे बढ़ेंगे जो आपके जीवन में बहुत लंबे समय तक खुशियों की बहार लेकर आएगा अगस्त के महिने में आपका मन बिल्कूल खुशियों और आनंद से भरा हुआ रहेगा ये समय आपके लिए बहुत ही अच्छा है आपके एक बहुत ही वफादार रिष्टे में आप अपने को पाएंगे और ये जो समय है आपका प्रेम जीवन अपने चरम पे होगा देखिए शनी हलागे आपके अश्टम भाव में रहेंगे जिससे आप ये एक बात तै है कि पूरे वर्ष आप बहुत नए नए लोगों से मिलेंगे नए नए उपरचुनिटीज आएगी और आपके जीवन में नए नए पॉसिबिलिटीज भी आएगी साल के शुरुवाती छे महीने थोड़े से टैक्सिंग हो सकते हैं लोगों की मांग आपसे ज़्यादा बढ़ सकती है शुक्र आपके जीवन में थोड़ी बहुत संघर्श की स्थिती ला सकता है आप कुछ नैतिक और अनैतिक कारियों के बीच में अपने को द्वन्द की सिती में पाएंगे उहाँ पो की सिती कुछ कन्फूजन कुछ आप डबल माइन्ड में रह सकते हैं जैन्वरी के महिने में अगर मैं एक बर पुना बात करूँ तो देखे नवम भाव में प्रिहस्पती आपके भागे को बहुत चमकाने आ रहे हैं धेर सारी नई पॉसिबिलिटीज नए अवसर आपके सामने आएंगे आपके फादर के लिए आपके पिता जी के लिए भी बहुत ही लखी समय रहने वाला है और व्यापारिक और व्यावसाईक सफलता से भरा हुआ यह समय रहेगा एप्रिल के महिने में देखे प्रिहस्पती पुना आपके दशम भाव में जाएंगे और दशम भाव में उनका गोचर धन संपदा की व्रिधी करेगा आपका जीवन रोमांज से भरा हुआ रहेगा जून के महिने में शुक्र देव की ऐसी दृष्टी पड़ेगी कि आपके प्रेम जीवन में आपको बहुत ही खुशियों से और बहुत उत्सा से भरा हुआ आपका प्रेम जीवन रहेगा और ये आपका सेकेंड नेचर बन जाएगा लोगों को स्नेह देना लोगों से प्रेम से बाते करना ये आपके बोली में बहुत मिठास भरी रहेगी अगस्त और सितंबर के महिनों में प्रिशव राशी में मंगल आएंगे जो आपको बहुत रुड़ता प्रदान करेंगे इस अवधी में आप कुछ भी नए प्रोजेक्ट को शुरू कर सकते हैं आपके पराक्रम में व्रिधी होगी और हालक इस दौरान आपके खर्चे बढ़े हुए रहेंगे साल के अंत में शनी अश्टम भाव में आपकी उपलब्दियों और पहचान को बढ़ाएंगे ही इसके लावा आपके घर परिवार के लिए आपकी अचल संपती के लिए रियल स्टेट प्रॉपर्टीज को खरीदने या बेचने के लिए बहुत ही अच्छा समय हो सकता है और इस समय आप कुछ ऐसे डील को आप क्रैक कर सकते हैं जो बहुत आपके लिए मुनाफिय से भरा हुआ रहेगा पार्टनर्स आपके लव पार्टनर्स बिजनस पार्टनर्स सब आपसे डजीक आएंगे ये आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर है और ऐसे अगर मैं बोलू इन जेनरल बोलू तो बहुत सारी राशियों के लिए ये एक समय उतार चड़ाओ से भरा हुआ रहेगा वैसी ही मिथुनराशी के लिए भी लेकिन जब ये चड़ाओ आएगा इस वर्ष आपको चंद महिनों में तो आप फिर आपका बिल्कुल नखुशी से पूले नहीं समाएगा और आर्थिक जीवन की मैं बात करूँ तो द पुना बता दू कि प्रेम जीवन आपका बहुत ही अच्छा रहने वाला है 2022 में आप दोनों प्रेमी प्रेमी का जोश और उतसाह से भरे वे रहेंगे आप अपनी भावनात्मक उर्जा को सही जगह पे इस्तेमाल करेंगे आपके बीच में कोई भावनात्मक तोर पे कहीं क पार्टनर टॉक्सिक हो अगर सब कुछ अच्छा है तो यह ब्रेक अप नहीं होगा और आप अपने प्रेम को आप आगे बढ़ाते वे दिख रहे हैं नेक्स्ट लेवल पे ले जाते वे दिख रहे हैं जो मितुनराशी के सिंगल नेटिव्स हैं उनके लिए भी एक बहुती अच्छे समय के शुरुआत है दोहजार बाइस में उन्हें भावी प्रेमी या भावी जीवन साथी से भेट हो सकती है आपके करियर की बात करूँ तो ये वर्ष थोड़ा सा मिश्रित परिणाम लेकर और साथ ही साथ आपका जो औरनाइडेशन है मैनेजमेंट है वो आपसे और आपकी प्रोड़ाक्टिविटी की दिमांड कर सकता है क्वालिटी की दिमांड कर सकता है अगर मितुनराशी वाले विद्यार्थियों की बात करूँ तो ये एक 2022 आपकी सिक्षा के दृष्टिको को उनके मंचाहे कॉलेज में दाखिला मिलता हुआ दिख रहा है प्रतियोगी परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं जातकों को दूसरे सप्ता के बाद देखिए एप्रिल के दूसरे सप्ता के बाद अगर आपका कोई एक्जाम है तो आप उसको जरूर से क्रैक करते वे दिख हैं विट्टी ये जीवन भी मैंने आपको बताया कि जो आपका फाइनांशियल फ्रंट है वो बहुत ही बैलन्स रहने वाला है अच्छा रहने वाला है आपके वेवसाय भाव के स्वामी होते हैं ब्रिहस्पत्ती और इस वर्ष वो आपके करियर भाव में ही गोचर कर रहे हैं ये आपके लिए एक बहुत ही खुश्रुमा समय की शुरुवात है गुरु ब्रिहस्पत्ती आपके आए को बढ़ाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे इसके अलावा अश्टमभाव के शनी जो हैं आपको किसी भी अनेक्सपेक्टेड गेन से आपका सामना करा सकते हैं और जो भी ऐसा अनेक्सपेक्टेड इंकम के बारे में आपने सोचा नहीं था या जो आपका कमाया हुआ पैसा नहीं है उसका भी आप फल प्राप्त कर सकते हैं अक्टूबर और नौवंबर का महिना ऐसा है कि आपका कोई भी रुका हुआ धन है वो आपको वापस मिलेगा अगर पिछली नौकरी में कुछ आपकी सैलरी बकाया रह गई थी या कुछ इंक्रिमेंट बकाया रह गया था तो वो भी आपको मिलेगा आपके परिवारिक जीवन के लिए मैं बात करूँ तो ये वर्ष बहुत खास रहने वाला है इस पूरे वर्ष आप अपने परिवार के लिए समर्पित रहने वाले हैं आपके घर परिवार में खुशियों का महौल बनने वाला है और इस वर्श आप अपने घर को जरूरत के हिसाब से कुछ नई बड़ी कुछ ऐसी उपहार आप खरीद के अपने घर को दे सकते हैं जिस चीज के आपको जरूरत होगी और जिसको आपने बहुत दिनों से प्लान क किया था खरीदने का वो आप खरीद सकते हैं और आपके फैमली में मैं एक शुब कारे का आयोजन भी बेख रही हूँ यह आप विल्कुल मान के चलिए कि घर में मांगलिक कारे जरूर होने वाला है आपके और इसी तरह में आपके संतान पक्ष की बात करूं तो देखिए बिहस्पती और शनी की यूती इस वर्ष के शुरुआत में आपको आपके संतान की दृष्टी से बहुत शुब फल प्रदाई रहने वाली है अगर नौ विवाहित हैं तो आपके जीवन में खुशियों का संचार होने वाला है आपके घर में एक नंधा महमान आने वाला है और या आपके आपको संतान सुख प्राप्त है तो बच्चों की पढ़ाई से आपको खुशिया मिलने वाली हैं बच्चों के प्रॉग्रस से उनके डेवलाप्मेंट से आपका बन बिल्कुन फूले नहीं समाएगा अगर आपका बच्चा विवाह योग है तो उसकी शादी के प्रबल योग है और एप्रिल के बाद का समय थोड़ा सा समय मुश्किल हो सकता है बच्चों के लिए लेकिन अगर आपकी सेकंड चाइल्ड की अगर मैं बात करूँ दो बच्चों में मैं छोटे वाले बच्चे के लिए यह जो वर्ष है मिथुन राशी के जातकों के लिए देखिए अभी जो मैंने बताया वो मिथुन राशी के संतान के लिए शादी का बहुत ही अच्छा समय है लेकिन अगर आप खुद मिथुन राशी के जातक है तो यह समय थोड़ा प्रतिकूल है अगर आप एक स तो वह आपके लिए ज्यादा बेटर है, जैसे जैसे वर्ष बीटता जाएगा, समय आपके लिए सकरात्मक होता जाएगा, शुक्र किस्तिती बदलती जाएगी और वह आपके लिए फेवरेबल करते जाएगे समय, वैवाहिक जीवन अगर आपके पहले से शादी शुदा हैं तो आपके वैवाहिक जीवन में एक स्थाइट वा आएगा, और आपके प्रेम में में प्रगारता बढ़ेगी, आपके वैवाहिक जीवन में रोमांस का संचार होगा, तो इस तरह से मैं देख रही हूँ का आपके मैरिग लाइफ में बहुत ही अच्छा समय रहने वाला है अगर आप मिथुन राशिके हैं और वैवसाय से जुड़े वे हैं, आप बिजनसमेन या बिजनसविमन हैं तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा समय है, वैवसाय में लाव की उमीद जता सकती हूँ मैं, आप कोई नए प्रोजेक्ट पे काम कर सकते हैं, वो आपके जैनवरी से जुन के बीच में इस काम को अंजाम दें, अधर्वाइस मैं जुन के बाद किसी नई शुरुआत के लिए उतना फेवरेबल समय नहीं देख रही हूँ, वैवसाय में दोखा दड़ी या बिजनस पार्टनर से किसी ब्रीच आफ ट्रस्ट की आप उमीद कर सकते हैं, इसलिए आप अपने बिहेवियर को इतना पॉफेक्ट रखिए और खुद आप एकदम एलर्ट रही है, सतर्क रही है, किसी बी बात में आपको कोई मूर्क ना बनाए, आपको आपके सीधापन का कोई फायदा, आपके शराफत का कोई फायदा ना उठाए, इसका आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप किसी भी प्रकार के धोके बाजी या धोके बाज के संपर्क में आ सकते हैं, अगर आप संपती या वाहन खरीदने की सूच रहे हैं, तो 2022 का समय इन चीजों के लिए मध्यम रहेगा, इस वर्ष हाला कि आपकी आतिक सिती बहुत अच्छी रहेगी, लेकिन अगर आप अपने आपको बिक टिकेट आइटम खरीदने से रोक सकें, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा, वैसे ग्यार्वे भाव पर शनी की दृष्टी है, आपके सुख सुविधाओं में जरूर बढ़ोतरी करेंगे, और एप्रिल के बाद चौथे भाव पर गुरू की दृष्टी पड़ेगी, सब्तम दृष्टी पड़ेगी, तो यहां से आप किसी भी तरह के गोल्ड जूनरी, जेम्स, इस तरह के भवन, भूमी, इन सब चीजों को खरिदने की प्रबल संभावना देख रही है, आप विल्कुल रोक नहीं पा तो मैं देख रही हूँ कि मितुन राशी वाले जातकों को अपने स्वास्त की बहुत चिंता बनी रह सकती है, लेकिन आप अपने स्वास्त को खुब संभाल के रखिए, उसका ध्यान रखिए, तो आपको कोई भी बड़ी परिशानी नहीं आएगी, खान पन और रहन सहन के प्रती आप बिल्कुल सजग रहे, किसी भी तरह कि आप अपने सहत को लेकर खिलवाड मत कीजिएगा, आपको रक्त और वायू से सम्बंदित कुछ विद्कार ना होने पाएं, इसका आप ध्यान रखिएगा, आप जदा फैटी फूड और जंक फूड से अपने आपको प्रिशानी नहीं होगी, दिखिए 2022 के लिए मैं कुछ जोतिश ये उपाय आपको बता रही हूँ, आपके लगनेश बुद्ध होते हैं और इनका जो रत्न होता है वो होता है पन्ना, अगर पन्ना धारन करें या अगर आप पन्ना धारन नहीं करना चाहते हैं तो के सालेड आप ऐसे मून को आप जरूर खाईए बुद्वार के दिन ये पन्ना से भी ज्यादा इफेक्टिव होता है आपके बुद्ध को प्रबल करने में आप पौधों को पानी दीजिए आप बुद्वार के दिन पौधों की कटाई छटाई मत कीजिए उनके पतों को फ पढ़ने में मुश्किल से 5-7 मिनिट लगता है आप अगर समय निकाल सकते हैं तो आपके लिए बहुत ही सकरात्मक रहेगा इसके अलावा अगर आप नहीं ही पढ़ पाए तो आप शनिवार के दिन शाम को संधियाकाल में संसेट के बाद जरूर पढ़िए आप अपने मेर प्रयोग मत कीजिए आप इन चोटी चोटी बातों को ध्यान रखेंगे तो आप देखेंगे कि ये 2022 का साल आपके लिए बहुत ही शुब रहने वाला है और आपके जीवन के कुछ चंद यारदगार सालों में शुमार होने वाला है अब चलती हूँ आप आग्या दीजिए वीडियो पसंद आने पर आप लाइक का बटन जरूर दबाईएगा और वीडियो के लिंक को आप अपने वैसे फ्रेंट्स और फैमिली में शेयर कीजिए जो मितुन राशी के हैं और इसके अलावा मैं आपसे ये भी आग्रा करूंगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें बहुत सारे मेरे ऐसे दर्शक हैं जो भूध रैडियोलर ली मेरे प्रोग्राम सको लेखते हैं और उन्होंने अभी तक नहीं किया मैं आपसे पुना निवेदन करती हूँ कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलती हूँ अब आपसे एक नई वीडियो में बहुत जल्दी तब तक आप अपना ध्यान रखिए जय हिंद जय भारत